हेलो दोस्तों, मैं किशन आर्या और आप देख रहे हैं हमारे YouTube चैनल ARYA COACHING। जैसा कि आप जानते हैं, आप यहां पर पढ़ते हैं इंटरमीडिएट की फिजिक्स और मैथ की क्लासेस बहुत ही सरल और अच्छे तरीके से, ठीक है। तो आज मैं लेके आया हूं आप लोगों के लिए इंटरमीडिएट की मैथ की क्लास और इस मैथ की क्लास में हम लोग पढ़ेंगे relationandfunction की एक्सरसाइज नंबर 1.4। ओके, सो इस क्लास को शुरू करने से पहले मैं कहना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे चैनल का एक हिस्सा बन जाइए। और अगर बेल आइकन को प्रेस नहीं किया है तो बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि आने वाले वीडियोज का नोटिफिकेशन आपको ऐसे नहीं मिल पाएगा जब तक आप बेल आइकन प्रेस नहीं करते हैं, ठीक है। तो बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जैसे ही अगला वीडियो आता है तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो आज की क्लास हम लोग स्टार्ट करते हैं। आज की क्लास हमारी जो है वो है Exercise 1.4 पर रिलेटेड, और इस Exercise 1.4 जो है बेस किस पर है तो हमें याद रखना है Exercise 1.4 में हमें पढ़ना है dviadharisankriya। dviadharisankriya का मतलब होता है बाइनरी ऑपरेशंस। मतलब बाइनरी ऑपरेशन क्या होता है हम लोग ये समझ लेते हैं पहले, और उसके बाद में हम लोग एक्सरसाइज पर चलेंगे, ठीक है। तो एक बात ध्यान से याद रखिएगा, कोई भी संक्रिया दिया होगा उसका कोई भी चिन्ह दे सकता है, कोई भी दो चीजें होंगी, तीन चीजें होंगी, तीन नंबर्स होंगे या दो नंबर्स होंगे, और उनके बीच में आगे रिलेशन दिया होगा कि कुछ भी है, ठीक है। संक्रिया का मतलब यहां पर यह है, मतलब जो ऑपरेशन है बाइनरी ऑपरेशन कोई एक निश्चित ऑपरेशन नहीं है, ठीक है। दो संख्याएं होंगी, उनके बीच में हमें क्या करना है, जोड़ना है, घटाना है, गुणा करना है, भाग करना है, स्क्वायर करना है, ये आगे आपको डिफाइन कर दिया जाएगा, ठीक है। तो ये बाइनरी इक्वेशन केवल हम नहीं कह सकते कि प्लस के लिए है या माइनस के लिए या मल्टीप्लिकेशन के लिए, इन सब के लिए नहीं कह सकते हैं, वहां पर खुद ही बता दिया जाएगा, ठीक है। और ऑपरेशन को हम लोग व्यक्त करेंगे स्टार से या किसी भी चिन्ह से हम व्यक्त कर सकते हैं। ज्यादातर हम लोग देखेंगे कि ए स्टार बी लगा, लगा होगा इस तरह से, तो इस तरह से लगा होगा A star B, A star B हम इसे पढ़ेंगे A binary B, okay, A binary B, A binary B, और आगे इसका ऑपरेशन दिया होगा कि हमें ए बी से माइनस करना है या बी ए को माइनस करना है या ए और बी को जोड़ना है, ये आगे दिया होगा। स्टार का मतलब कुछ भी हो सकता है, मतलब ये बाइनरी ऑपरेशन है। स्टार को हम क्या कहेंगे, यही तो है बाइनरी ऑपरेशन। और ये बाइनरी ऑपरेशन क्या करवा रहा है तो ये आगे बताया गया कि ये जोड़ना है इनको, ये जोड़ने के लिए बाइनरी ऑपरेशन है या फिर माइनस करने के लिए या गुणा करने के लिए है या फिर भाग करने के लिए, ठीक है। तो अब हम देखेंगे कि कोई भी बाइनरी ऑपरेशन बाइनरी ऑपरेशन होता है, कोई भी ऑपरेशन जो है वो बाइनरी ऑपरेशन होता है, वो हम कैसे चेक करते हैं। कहने का मतलब है कोई भी संक्रिया dviadharisankriya है, ये हम चेक कैसे करते हैं। तो ध्यान से देखिएगा, इसको चेक करने के लिए हम क्या करते हैं, मान लिया कि हमारा जो ए स्टार बी मतलब ए बाइनरी बी दिया गया है equal A minus B, okay, क्या दिया गया है, ए माइनस बी या फिर ए प्लस बी, ऐसा दिया गया, ठीक है। अब बताया गया है जो ए या बी है वो जेड से बिलोंग कर रहा है या फिर और किसी से बिलोंग कर रहा है। जेड मतलब इंटीजर होता है, एन मतलब नेचुरल नंबर्स होता है, आपको पता है। और जो हमारा कहते हैं ना आर रियल नंबर्स होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जेड होता है इंटीजर नंबर। अगर हम ए को इंटीजर नंबर से लें, मतलब ए बिलोंग कर रहा हो इंटीजर नंबर से, बी भी बिलोंग कर रहा हो हमारा इंटीजर नंबर से, तो हमें याद रखना है कि जो ए स्टार बी निकलेगा, मतलब ये जो इसका ऑपरेशन निकल के आएगा वो भी इंटीजर से ही बिलोंग करना चाहिए। अगर ऐसा है तभी वो ऑपरेशन बाइनरी ऑपरेशन कहा जाएगा। ध्यान से सुनिए, संक्रिया तभी द्विआधारी संक्रिया कही जाएगी जब ए इंटीजर से बिलोंग कर रहा है, मतलब इंटीजर हो या रियल नंबर हो, कुछ भी वहां पर बताया जाएगा वो किस पर बेस है, ठीक है। तो इंटीजर के लिए मान लेते हैं कि अगर ए इंटीजर से बिलोंग कर रहा है, बी भी इंटीजर से बिलोंग कर रहा है, तो ए स्टार बी मतलब A plus B, A plus B दोनों को जोड़ने पर जो संख्या बने वो भी इंटीजर में होनी चाहिए, वो भी इंटीजर से बिलोंग करनी चाहिए, तभी हम संक्रिया को बाइनरी ऑपरेशन कहेंगे, ठीक है। तो हमें ये याद रखना है और आगे हम लोग एक्सरसाइज में बढ़ते हैं। अगर अभी नहीं आपको समझ में आया, कंफ्यूजन है, तो एक्सरसाइज में जैसे ही हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा, डोंट वरी, ठीक है। तो चलते हैं हम लोग क्वेश्चन और एक्सरसाइज नंबर हमारी कौन सी है, ये 1.4। 1.4 का पहला क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, लिखा है इसमें कि निर्धारित कीजिए कि क्या निम्नलिखित प्रकार से परिभाषित प्रत्येक संक्रिया, यहां पर स्टार दिया है, ठीक है, से एक द्विआधारी संक्रिया प्राप्त होती है। प्रत्येक संक्रिया से क्या एक द्विआधारी संक्रिया प्राप्त होती है या नहीं, हमें पहले चेक करना है कि द्विआधारी संक्रिया है या नहीं है। उस दशा में जब एक द्विआधारी संक्रिया नहीं है, औचित्य भी बतलाइए, मतलब यदि वो द्विआधारी संक्रिया नहीं है तो बताइए आखिर क्यों नहीं है, ठीक है, ये आपको बताना होगा। तो पहला क्वेश्चन यहां पर पहले का, यहां पर पहले का पहला क्वेश्चन दिया गया है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन का फर्स्ट पार्ट दिया गया है जेड प्लस, जेड प्लस में, जेड प्लस में क्या बताया गया है, A star B, A star B equal A minus B, ये दिया गया है। A star B equal A minus B द्वारा परिभाषित संक्रिया। अब बताना ये जो इस इसके द्वारा परिभाषित संक्रिया जो है वह द्विआधारी संक्रिया है, मतलब बाइनरी ऑपरेशन है या नहीं है, सबसे पहले हमें ये चेक करना है। भाई ए प्लस बताया गया है, ए प्लस का मतलब क्या है, सॉरी जेड प्लस का मतलब क्या है, तो जेड मतलब होता है इंटीजर्स, इंटीजर्स जानते हो ना, एक दो तीन चार पाँच छः जीरो माइनस एक माइनस दो माइनस तीन माइनस चार माइनस पाँच, मतलब नेगेटिव वाले भी और पॉजिटिव वाले भी, नेगेटिव वाले भी पॉजिटिव वाले भी जो नंबर्स होते हैं, इन सभी नंबर्स को हम क्या कहते हैं, इंटीजर्स कहते हैं, ठीक है। तो यहां पर हम अगर बात करें, यहां पर जेड, यहां पर जेड है इंटीजर और प्लस लगा है, मतलब जेड के केवल प्लस वाले लेने हैं, माइनस वाले नहीं लेने हैं, मतलब पॉजिटिव इंटीजर्स ही हमें केवल लेने हैं। One two three four five six seven eight nine ten, पीछे वाले minus one minus two minus three नहीं लेना है, ठीक है। तो कहने का मतलब है Z plus का मतलब क्या हो गया, पॉजिटिव इंटीजर्स। पॉजिटिव इंटीजर्स का मतलब ये हुआ, Z plus का मतलब ये हुआ कि one two three four five six dot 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 अनंत तक जितने भी होंगे, ठीक है। अब हमें देखना है कि ये जो संक्रिया है, ये संक्रिया हमारी बाइनरी ऑपरेशन है या नहीं है, कैसे चेक करते हैं। हम मान लेते हैं, हमने यहां पर लिखेंगे, यदि हमने मान लिया कि जो ए है वो बिलोंग कर रहा है Z plus से, ए जो है हमने इसका कोई भी अवयव ले लिया, मैंने एक ले लिया, दो ले लिया, तीन ले लिया, Z plus से कोई भी अवयव ले लिया, ठीक है। और B भी हमने क्या किया है, B भी हमने Z plus से ले लिया है, ए बी इनमें से कोई भी हमने अवयव ले लिया है। तो अब हमें चेक करना है कि अगर वो बाइनरी ऑपरेशन होगा, बाइनरी ऑपरेशन के लिए जरूरी है, मतलब जो हिंदी में लिखें अगर तो द्विआधारी, द्विआधारी संक्रिया के लिए लिए आवश्यक है, क्या आवश्यक है, द्विआधारी संक्रिया के लिए आवश्यक है कि जो A अगर Z plus से बिलोंग कर रहा है, B भी Z plus से बिलोंग कर रहा है, तो A स्टार B मतलब A स्टार B भी बिलोंग करना चाहिए, किससे, Z plus से बिलोंग करना चाहिए, ठीक है। अब देखते हैं क्या यह बिलोंग करेगा। तो अब देखिए चेक करें यहां पर, तो हम देख रहे हैं अगर A Z plus से बिलोंग कर रहा है और B Z plus से बिलोंग कर रहा है, तो ध्यान से देखिएगा A माइनस बी करेंगे, हम A स्टार B निकाल रहे हैं, A star B, A star B equal क्या हो जाएगा भाई, A स्टार B का इक्वल क्या हो जाएगा, यहां पर लिखिएगा A स्टार B इक्वल है A minus B, A minus B, okay, A minus B. अब ध्यान से देखिए, क्या A माइनस बी, A से B घटाने पर कोई जो भी नंबर्स आएगा वो भी क्या इंटीजर मतलब Z plus में बिलोंग करेगा, करेगा कि नहीं करेगा, हमें ये चेक करना है कि ये करेगा या नहीं करेगा। तो हम देख रहे हैं अगर A हमारा फाइव हो और B हमारा वन हो, तो यहां पर बच के आएगा फोर और फोर ये इंटीजर में बिलोंग करेगा। मतलब जब तक ए बड़ा होगा और बी छोटा होगा तब तो ये इंटीजर में इस वाली वैल्यू में जेड प्लस में बिलोंग करेगा, क्योंकि फाइव माइनस टू करिए, फाइव माइनस वन करिए, टू माइनस वन कर दीजिए, भले ही टू माइनस वन करें तो ये वन आ जाएगा और ये भी इंटीजर में बिलोंग करेगा। लेकिन यदि यहां पर ए माई छोटा हो गया और बी बड़ा हो गया, ऐसी कंडीशन में माइनस वन आएगा और माइनस वाला तो इसमें था ही नहीं क्योंकि ये पॉजिटिव इंटीजर्स था, इसका मतलब है ये वाला जो वैल्यू होगा इसमें बिलोंग नहीं करेगा। हम देख रहे हैं, हम अगर सोचें यदि, यदि ए जो है वो छोटा हो, सॉरी ए जो है वो छोटा हो बी से, ऐसी स्थिति में तब क्या होगा, ऐसी स्थिति में हम कहेंगे ए स्टार बी जो है वो जेड प्लस से बिलोंग नहीं करेगा। समझ रहे हैं ना, ए जेड से बिलोंग कर रहा है, बी जेड प्लस से बिलोंग कर रहा है, ए स्टार बी equal A minus B है, तो ए स्टार बी तब तक तो जेड से बिलोंग करता रहेगा जब तक ए बड़ा होगा बी छोटा होगा, घटाते रहेंगे बिलोंग करेगा। लेकिन जब हम देखेंगे कि ए छोटा हो जाएगा और बी बड़ा हो जाएगा, ऐसी स्थिति में ए स्टार बी मतलब ए माइनस बी जो है वो जेड प्लस से बिलोंग नहीं कर पाएगा, अतः यह द्विआधारी संक्रिया नहीं है। अतः यह लिख देंगे द्विआधारी संक्रिया नहीं है। हमने बता दिया है आखिर क्यों नहीं है द्विआधारी संक्रिया, ये नहीं है, आप लोग हिंदी में लिख देना, ठीक है। तो इस तरह से हमें देखना है, बहुत ही आसानी से आप लोगों को मेरे ख्याल से समझ में आ रहा होगा, ठीक है। अगर समझ में आ रहा है तो भाई इसको लाइक जरूर कर दीजिएगा, और अभी अगर नहीं समझ में आया है तो एक दो क्वेश्चंस और हम लोग अभी सॉल्व करने वाले हैं, आराम से समझ में आने लगेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन दोबारा दिया गया है, फर्स्ट का सेकंड पार्ट दिया गया है जेड प्लस में, पुनः ये जेड प्लस की बात की गई। जेड प्लस का मतलब अभी हमने बताया ही है, जेड प्लस का मतलब है वन टू थ्री फोर फाइव, ये सब पॉजिटिव वाले इंटीजर नंबर्स, ओके। ये है, अतः जेड प्लस में बताया गया है A star B equal A B, A star B equal क्या होना चाहिए, ए बी। ये हमारा ऑपरेशन दिया गया है। अब देखना है क्या यह ऑपरेशन जो है हमारा बाइनरी ऑपरेशन है या नहीं, ये चेक करना है ना, ये बाइनरीयोperation है या नहीं है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, यदि, यदि A belongs to Z plus, अगर ए जेड प्लस से बिलोंग करेगा, बी जेड प्लस से बिलोंग करेगा, तो 100% हम देख रहे हैं ए स्टार बी इक्वल क्या है, ए बी। अब ध्यान से देखिएगा, अब यहां पर सोचिए जरा कि यदि हम ए को 1 ले लें, बी को 2 ले लें, ठीक है, तो ऐसी कंडीशन में क्या आ जाएगा, ए इंटू बी है, माइनस नहीं है यहाँ पर, गुणा है ना इन दोनों की, ए और बी का मल्टीप्लीकेशन है, तो यहाँ पर 2 आ जाएगा, ये भी 2 से बिलोंग करेगा। अब हम अगर इसको 2 ले लें, इसको 1 ले लें, तब भी वो 2 आने वाला है, तब भी हम क्या कहते हैं वो भी इससे बिलोंग करेगा। कहने का मतलब है ए बी करिए या बी ए करिए या फिर छोटा करें या बड़ा करें, इसमें माइनस का तो आने वाला नहीं है क्योंकि गुणा ही तो है। अगर ये भी जेड प्लस से है मतलब ए भी पॉजिटिव नंबर है और बी जेड प्लस से है मतलब बी भी जेड पॉजिटिव नंबर है। पॉजिटिव नंबर का पॉजिटिव नंबर से जब मल्टीप्लाई होगा तो वो पॉजिटिव नंबर ही रहेगा और इंटीजर के हैं तो इंटीजर तो आएगा ही। इसका मतलब है कि हम कह सकते हैं, लिखेंगे अतः ए स्टार बी जो है वो हमेशा बिलोंग करेगा, बिलोंग करेगा किससे, जेड प्लस से। अतः ये क्या है, अतः यह संक्रिया द्विआधारी संक्रिया है, ये हम लिख देंगे, ठीक है, कि यह संक्रिया कैसी है, द्विआधारी संक्रिया है, इट्स अ करेक्ट, ठीक है। चलो हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर इसी का third part, okay, third part देखते हैं। मेरे ख्याल से अब आपको समझ में आने लगा होगा, ठीक है। चलो देखते हैं तीसरा भी सवाल, अगर नहीं आया है तो और आ जाएगा। आर में संक्रिया star A star B, R दिया गया है। अब की बार आर, आर मतलब होता है बच्चा रियल नंबर्स। क्या होता है, रियल नंबर्स। रियल नंबर्स के अंतर्गत कौन से नंबर्स आते हैं भाई, रियल नंबर के अंतर्गत सभी प्रकार के नंबर आते हैं, प्लस के हो, माइनस के हो, जीरो हो, दशमलव हो, फ्रैक्शन हो मतलब बटे वाले हो या रूट वाले हो, हर प्रकार का नंबर आता है रियल नंबर्स के अंतर्गत। मैं नहीं लिखने वाला, ठीक है, मतलब रियल नंबर के अंतर्गत हर प्रकार का नंबर है, प्लस है, माइनस है, अपान है और डेसिमल है या फिर रूट है, हर प्रकार के नंबर रियल नंबर्स के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अब की बार रियल नंबर्स में बताया गया है कि ए स्टार बी, क्या बताया है, ए स्टार बी इक्वल दिया गया है ए बी स्क्वायर, ठीक है। अब ये देखना है कि क्या यह ऑपरेशन बाइनरी ऑपरेशन है, चेक करना है, ध्यान से देखते हैं जरा। हमने मान लिया यदि जो ए है वो आर से बिलोंग कर रहा है, ए आर से बिलोंग कर रहा हो और बी भी आर से बिलोंग कर रहा हो, कोई भी प्रकार का नंबर हो, तो हम जब ए स्टार बी बराबर ए बी स्क्वायर करेंगे तो 100% ए और बी का स्क्वायर करके जब ए के साथ गुणा करेंगे तो जब गुणा करने पर या तो दशमलव में आएगा, या तो अपान में आएगा, फ्रैक्शन में आएगा, या तो रूट में आएगा, या माइनस में आएगा, या प्लस में आएगा, या फिर जीरो हो जाएगा। कुछ ना कुछ किसी भी किसी भी प्रकार का कोई ना कोई तो नंबर आएगा ही इनकी इनकी गुणा करने पर, और वो जो नंबर आएगा वो रियल नंबर में तो होगा ही, क्योंकि रियल नंबर में तो, में तो हर प्रकार का नंबर होता है और ये भी किसी भी प्रकार का है, वो भी रियल नंबर में होगा। इसका मतलब है कि ये क्या हो जाएगा, ये हम कह सकते हैं A star B, A star B जो है वो बिलोंग करेगा, ये भी आर से बिलोंग करेगा, अतः ये क्या हो जाएगा, यह भी एक द्विआधारी संक्रिया होगी, ठीक है भाई। जब भी रियल नंबर की बात करें तो बहुत ही चांसेस बन जाते हैं वो द्विआधारी संक्रिया होगी ही होगी, क्योंकि रियल नंबर्स में हर प्रकार के नंबर्स होते हैं। अब किसी की भी हम गुणा करें, घटाएं, भाग करें, स्क्वायर करें, कुछ भी करें तो किसी भी प्रकार का कोई ना कोई तो नंबर आएगा ही, और आर में तो हर प्रकार का नंबर होता ही है। इसका मतलब है कि फिर ए स्टार बी भी आर में बिलोंग तो कर ही रहा होगा, अतः यह द्विआधारी संक्रिया है, ठीक है। तो चलो हमने ये देख लिया इसका पार्ट थर्ड भी, चलो देखते हैं इसका पार्ट फोर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का पार्ट फोर ध्यान से देखिएगा, आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा। जेड प्लस में पुनः जेड प्लस की बात कर रहा है, ठीक है। जेड प्लस, जेड प्लस का मतलब हमने बताया ही था, क्या बताया था, one two three four dot dot dot, okay Z plus है ये। जेड प्लस में संक्रिया ए स्टार बी, ठीक है, संक्रिया क्या दिया है, A star B equal A minus B modulus, मतलब ए माइनस बी का मॉडुलस दिया है, द्वारा परिभाषित है। अब हमें ये चेक करना है क्या यह द्विआधारी संक्रिया है। भाई क्वेश्चन नंबर अगर इसके वन के फर्स्ट की बात करूं, फर्स्ट वाला जो पार्ट था वो भी कुछ ऐसे ही था, केवल उसमें मॉडुलस नहीं लगा था और सेम चीज थी। अब ये मॉडुलस लगने से क्या चेंजमेंट हो गया है, ध्यान से देखिएगा, ठीक है। हम माने अगर दिमाग लगाइएगा जरा, ए अगर ए बिलोंग कर रहा हो जेड प्लस से और बी भी बिलोंग कर रहा हो जेड प्लस से, ए और बी दोनों जेड प्लस से बिलोंग कर रहे हो तो ए स्टार बी इक्वल दिया गया है मॉडुलस ए माइनस बी, ठीक है। अब हम देखें अगर ए माइनस बी जो है वो क्या इंटीजर मतलब जेड प्लस से बिलोंग करेगा तो बिल्कुल करेगा। क्यों करेगा? अभी ध्यान से देखें, अगर ए बड़ा होगा बी छोटा होगा, तो ऐसी स्थिति में जैसे हमने कर दिया दो माइनस एक तो इक्वल क्या हो गया वन, बिल्कुल सही है, लेकिन इस पर मॉडुलस लगा हुआ है मॉड वन, मॉड वन का वैल्यू वन ही आने वाला है। अब अगर हम यहाँ पर वन माइनस दो भी कर दें, वन माइनस दो भी कर दें तो मॉड माइनस वन आ जाएगा, और हमें मालूम है कि मॉडुलस से बाहर जब कोई संख्या निकलती है तो वो पॉजिटिव ही हो जाती है। इसका मतलब है कि मॉडुलस लगने से वो संख्या निगेटिव अगर होती फिर भी वो पॉजिटिव बन जाएगी, और अगर पॉजिटिव बन जाएगी तो इसमें बिलोंग करेगी, अर्थात मॉडुलस ए माइनस बी तो इसमें बिलोंग करेगा। अतः लिखेंगे A star B belongs to A, sorry A star B also belongs to, किससे बिलोंग करेगा? जेड प्लस से। अतः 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 यह एक द्विआधारी संक्रिया है, ठीक है। तो यह भी एक द्विआधारी संक्रिया है। क्यों है हम लोग जान चुके हैं, क्योंकि मॉडुलस ए माइनस बी तो जेड से बिलोंग करेगा ही, ए माइनस बी बिलोंग नहीं करता, लेकिन A minus A, A modulus A minus B तो बिलोंग करेगा, ठीक है। चलो हम देखते हैं इसका चौथा पार्ट, क्वेश्चन नंबर वन का चौथा पार्ट हम लोग देख रहे हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन का चौथा पार्ट क्या दिया गया है? चौथा पार्ट नहीं यार, पांचवा पार्ट, ठीक है, चौथा तो देख ही चुके हैं। दिया है जेड प्लस में, पुनः जेड प्लस की बात कर रहा है, बहुत जेड प्लस इसको पसंद है, ठीक है, कोई बात नहीं है। One two three four dot dot dot, ठीक है। जेड प्लस में बताया गया है A star B equal A द्वारा परिभाषित है। ए स्टार बी इक्वल क्या है? A, A star B equal A द्वारा परिभाषित है। मतलब कहने का ये है कि अगर A star B equal A है तो इसका मतलब ये हुआ कि एक स्टार दो करेंगे तो उत्तर ए मतलब वन आएगा, दो स्टार पांच करेंगे तो उत्तर क्या आएगा? दो आएगा। अगर हम दस स्टार एक करेंगे तो उत्तर क्या आएगा? दस। मतलब ए वाला आंसर आना है, ए वाला आंसर हमेशा यहां पर आना। ए स्टार बी इक्वल क्या आया है? ए, ठीक है। इसी प्रकार अगर हम देखें यदि हमारा ए जो है वो बिलोंग कर रहा होगा जेड प्लस से और बी भी बिलोंग कर रहा होगा जेड प्लस से, तो डेफिनेटली हम कह सकते हैं ए स्टार बी भी जेड प्लस से बिलोंग करेगा। क्यों करेगा? क्योंकि हमें मालूम है भाई ए स्टार बी का जो आंसर आएगा वो ए ही आएगा, और ए तो जेड प्लस से पहले से ही बिलोंग कर रहा है, इसका मतलब है ए स्टार बी भी जेड प्लस से बिलोंग कर रहा होगा। अतः यह एक द्विआधारी संक्रिया है, ठीक है। तो ये छोटी छोटी बातें हैं, आराम से आप लोग ध्यान से जब पढ़ोगे, मन लगा के पढ़ोगे तो आपको बहुत ही इजी लगने लगेंगी। मेरे ख्याल से अब आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि द्विआधारी संक्रिया क्या है और हम कैसे चेक करते हैं, ठीक है। मतलब ए अगर जेड से बिलोंग कर रहा है, बी भी जेड से बिलोंग कर रहा है, तो ए स्टार बी मतलब उसका जो कैलकुलेशन है वो भी जेड से बिलोंग करना चाहिए। अगर नहीं करता है तो फिर वो binaryoperation नहीं होगा। चलो हम देखते हैं question number two. Okay, question number two देखिएगा, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो भाई लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा, और चैनल अगर नहीं सब्सक्राइब किया है ना तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहां पर आप इंटरमीडिएट की मैथ और फिजिक्स बहुत ही सरल तरीके से पढ़ते हैं। ठीक है, फिजिक्स भी आप पढ़ते हैं, मैथ भी पढ़ते हैं, मैथ पढ़ रहे हैं फिजिक्स पढ़ सकते हैं। ठीक है, जाइएगा, सारे के सारे चैप्टर्स हमने पढ़ा दिए हैं, आप चाहें वहां पर किसी भी चैप्टर को अगर पढ़ना चाहते हैं, चैप्टर का नाम लिखें, लेसन नंबर डाल दें। मान लिया लेसन नंबर टू पढ़ना चाहते हैं तो लिख दीजिए physics lesson number two by Arya sir, बस आपको मिल जाएगा। अगर टॉपिक कोई पढ़ना चाहते हैं, मान लिया आपको इलेक्ट्रिक करंट पढ़ना, पढ़ना है, इलेक्ट्रिक इंडक्शन पढ़ना है, तो आप कर सकते हैं electric current by Arya sir, कुछ भी डाल दीजिए, आपको वीडियो मेरा खुल के आ जाएगा, आप देख सकते हैं। ठीक है, तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू पर। निम्नलिखित परिभाषित प्रत्येक द्विआधारी संक्रिया के लिए निर्धारित कीजिए कि क्या द्विआधारी संक्रिया क्रम विनिमेय है तथा क्या साहचर्य है। हमें पहले चेक करना है कि जो भी द्विआधारी संक्रिया, अब हमें यह नहीं चेक करना है कि द्विआधारी संक्रिया है या नहीं है, उसने द्विआधारी संक्रिया दी है, पहले से ही उसने द्विआधारी संक्रिया ही दी है, केवल हमें यह बताना है कि ये जो द्विआधारी संक्रिया ली गई है वह संक्रिया क्रम विनिमेय है या फिर साहचर्य है। हमें ये चेक करना है कि कौन सी क्रम विनिमेय है, कौन सी साहचर्य है और क्या दोनों में से कोई नहीं है, ऐसा हमें चेक करना है। ठीक है, तो चलो हम चेक करते हैं। आखिर हमें एक चीज जान लेना कि आखिर क्रम विनिमेय का मतलब क्या है। क्रम विनिमेय का मतलब ये है, जैसे मान लिया कि A star B, A star B equal A plus B दिया था, ठीक है, तो ए स्टार बी अगर ए प्लस बी दिया है तो हम बी स्टार ए निकालते हैं। ठीक है, बी स्टार ए निकालते हैं तो बी स्टार ए इक्वल क्या हो जाएगा, बी प्लस ए हो जाएगा। अब ध्यान से देखें, क्या A plus B B plus A के बराबर होगा, तो हंड्रेड परसेंट बराबर होगा भाई। जिससे हम एक प्लस दो कहें तब भी तीन आएगा, या फिर दो प्लस एक कहें तब भी तीन आएगा, मतलब दोनों बराबर होगा। हम देख रहे हैं कि ये वाला वैल्यू ये वाला वैल्यू बराबर है, अर्थात हम कह सकते हैं ए स्टार बी जो है वो बराबर है बी स्टार ए के, अतः यह क्या है, क्रम विनिमेय है। क्रम विनिमेय का मतलब होता है क्रम को अगर हम बदल दें तब भी उसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है। क्रम को मैंने बदल दिया, ए को बी, ए स्टार बी था, यहां पर बी स्टार ए कर दिया, मतलब ए प्लस बी था तो हमने बी प्लस ए कर दिया, क्रम को बदला तब भी उसमें कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है, वैल्यू सेम आ रहा है, तो इसे हम कहते हैं क्रम विनिमेय। ठीक है, तो हमें चेक कैसे करना होगा, क्रम विनिमेय के लिए हमें चेक करना है ये चीज, ए स्टार बी और बी स्टार ए यदि दोनों बराबर आते हैं तो इसका मतलब है वह संक्रिया हमारी द्विआधारी संक्रिया जो होगी वो कैसी होगी, क्रम विनिमेय संक्रिया होगी। ठीक है, तो क्रम विनिमेय कब होती है, यदि ए स्टार बी बराबर होगा बी स्टार ए के। ठीक है, आगे हम देखते हैं हम साहचर्य क्या है। ठीक है, साहचर्य कैसे हम चेक करेंगे कि कोई साहचर्य संक्रिया है। ठीक है, साहचर्य के लिए हमें क्या देखना है, तो साहचर्य के लिए तीन चीजें लेते हैं। मान लिया ए स्टार बी और स्टार सी, ठीक है। तीन नंबर्स हैं A star B star C, और हमने देखा ए स्टार बी ब्रैकेट में रखेंगे और स्टार सी अलग रखेंगे, इक्वल होना चाहिए A star B star C, इस तरह से होना चाहिए। मतलब ब्रैकेट के भीतर A star B star C होना चाहिए, बराबर में A star B star C होना चाहिए। यदि हम ए स्टार बी को पहले हल करके बाद में सी के साथ में उसका रिलेशन निकालें, और इधर हम क्या करें बी और सी के साथ में पहले हल करके बाद में ए के साथ उस हल का रिलेशन निकालें, यदि दोनों तरफ बराबर आता है, मतलब ये दोनों वैल्यूज बराबर आते हैं, तब हम कहेंगे कि यह साहचर्य है। मतलब ए बी का पहले काम कर ले, उसके बाद में उसका सी के साथ करें, और जितना वैल्यू आए उतना ही इधर आए, बी सी का पहले करें बाद में उसका ए के साथ कर लें, तो उतना ही अगर आता है तो ऐसी कंडीशन में हम कहते हैं कि यह साहचर्य है, ठीक है। चलो हम क्वेश्चन में अच्छे से और क्लियर हो जाएगा, देखते हैं question number question number question number तीन, सॉरी क्वेश्चन नंबर दो, ओके। तो क्वेश्चन नंबर दो को ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन नंबर दो का पहला क्वेश्चन दिया गया है, बहुत सारे पार्ट दिए गए हैं हर क्वेश्चन में, चलो कोई बात नहीं है। दिया गया है जेड में, जेड में A star B equal A minus B, ठीक है। जेड में दिया गया है, जेड में ए स्टार बी इक्वल क्या है, ए माइनस बी, ओके। अब हमें ये द्वारा परिभाषित है, हमें चेक करना है कि यह साहचर्य है या क्रम विनिमेय है या फिर कोई नहीं है या दोनों है, ठीक है। कैसे चेक करते हैं, तो ए स्टार बी हमने देखा, हमें मालूम है अगर हम क्रम विनिमेय चेक करना चाहते हैं तो ए स्टार बी जितना है उतना ही बी स्टार ए होना चाहिए। चलो हम निकालते हैं बी स्टार ए इसका, तो बी स्टार ए बराबर क्या हो जाएगा भाई, A star B A minus B था तो B star B B minus A होना चाहिए। अब देख रहे हैं बी स्टार ए जो है यहाँ पर बी माइनस ए है, यहाँ पर माइनस हम कॉमन ले लें तो क्या बन जाएगा ए माइनस बी। अब देखिएगा ए स्टार बी है ए माइनस बी और बी स्टार बी है माइनस ए माइनस बी, इसका मतलब ये दोनों वैल्यूज बराबर नहीं है। अगर ये बराबर नहीं है तो हम कह सकते हैं कि यह क्रम विनिमेय नहीं है, इसलिए कहेंगे कि A star B is not equal B star A, अतः अतः यह क्रम विनिमेय नहीं है। चलो क्रम विनिमेय नहीं है कोई बात नहीं है। अब देखते हैं क्या यह साहचर्य है। तो साहचर्य के लिए हमें चेक करना होता है ए स्टार बी और इसका करके फिर स्टार बी करते हैं, स्टार सी करते हैं। ध्यान से देखिएगा A star B, A star B का मतलब क्या है, ए माइनस सी। तो निकालते हैं जरा क्या हो जाएगा, A minus C, sorry A minus B, A minus B, A star B का मतलब क्या है, ए स्टार बी का मतलब है ए माइनस बी, मतलब ए माइनस बी हो गया और स्टार star C. Okay, अब यहां पर करिए, ये पूरा हम ए मान लेते हैं, ए स्टार ये हो गया बी, ए स्टार बी इसका दोबारा करिए, ए स्टार बी इसका दोबारा करेंगे तो ए स्टार बी का मतलब क्या है, ए माइनस बी, तो ए स्टार बी का मतलब है A minus B, A minus B, A का मतलब है ए माइनस बी, तो ए की जगह पर हम ए लिखेंगे, ए माइनस बी, और स्टार मतलब है यहाँ पर माइनस तो माइनस लगाया, और बी मतलब यहाँ पर है सी तो सी कर दिया, तो ये आंसर आएगा A minus B minus C. Okay, A star B star C का वैल्यू आया है A minus B minus C. अब हम क्या निकालेंगे, A star B star C, इस तरह से इसको भी निकालते हैं। अब देखते हैं इसका भी वैल्यू क्या इतना ही आएगा, तो अब की बार पहले इसे हल करना है, इसको ऐसे लिख देते हैं ए स्टार ऐसे लिख दिया, बी स्टार सी को क्या लिखेंगे, बी स्टार सी को हम ए माइनस बी लिख देंगे, sorry B B minus C लिख देंगे, तो बी माइनस सी, भाई स्टार का मतलब, स्टार का मतलब माइनस है तो हम माइनस लगा देंगे। अब ये वाला स्टार अभी बचा, इसकी जगह पर भी माइनस लगा दीजिए, तो ये क्या बन जाएगा, ए माइनस ये बन जाएगा बी माइनस सी, माइनस अंदर जाएगा तो बन जाएगा ए माइनस का बी और माइनस माइनस प्लस का सी। अब देखिएगा A minus B minus C और यहाँ पर A minus B plus C, ये क्या दोनों बराबर हैं, तो हम देख सकते हैं बराबर नहीं हैं। लिखेंगे ए स्टार बी और star C is not equal है A star B star C. Okay, अगर बराबर नहीं है इसका मतलब यह साहचर्य भी नहीं है, तो ना ही यह क्रम विनिमेय है और ना ही यह साहचर्य है, ये क्लियर हो चुका है। बस आपको चेक करना है, अगर ए स्टार बी ए है तो बी स्टार ए देखते हैं कितना है, अगर दोनों बराबर है तो क्रम विनिमेय है, नहीं तो नहीं। हम A star B star C निकालते हैं, निकाला, ठीक है। स्टार का मतलब हम क्लियर कर लेते हैं, स्टार का मतलब क्या है, माइनस है, ठीक है, यहां से पता हो जाता है जो भी इस रिलेशन दिया होता है। तो यहां पर पहले हमने इसके अंदर माइनस लगाया और उसके बाद में यहां पर भी माइनस लगा दिया, ठीक है, दोनों का ब्रैकेट खोल दिया, इतना आया। अब यहां पर ऐसे करके देखा तो यहां पर ऐसे आया, ठीक है। चलो हम देख रहे हैं कि बराबर नहीं है, इसका मतलब ये हमारा क्लियर हो चुका है कि ना ही यह क्रम विनिमेय है और ना ही यह साहचर्य है, ठीक है। चलो देखते हैं इसका सेकंड पार्ट दिया है क्यू में। क्यू क्या होता है, रेशनल नंबर्स होते हैं, फ्रैक्शन वाले होते हैं, one two three four five, one upon two, one upon three, one upon five, ठीक है, ये वाले केवल नंबर्स होते हैं, ठीक है। यहां पर जो दिया है रिलेशन जो दिया है, मतलब जो संक्रिया दिया है, ऑपरेशन दिया गया है, A star B equal A star B equal A B plus one, ये दिया गया है ए बी प्लस वन द्वारा परिभाषित है। अब हमें ये चेक करना है कि यह क्रम विनिमेय है या नहीं है। क्रम विनिमेय अगर है या नहीं है कैसे चेक करेंगे, तो सबसे पहले ए स्टार बी दिया है तो बी स्टार ए निकालिएगा जरा। बी स्टार ए क्या हो जाएगा, तो हम लिखेंगे ए बी था, ए स्टार बी में ए बी था, बी स्टार ए में बी ए हो जाएगा, बी ए प्लस वन। अब ए बी कहिए या बी ए कहिए, बात तो एक ही है, ठीक है। तीन चार की गुणा करें बारह आएगा, या चार तीन की गुणा करें तब भी बारह आएगा, मतलब ये वाला वैल्यू और ये वाला वैल्यू सेम होता है, ठीक है। हम कह सकते हैं कि ए स्टार बी इक्वल है बी स्टार ए के, अतः यह क्या है कि क्रम विनिमेय है, क्रम विनिमेय है, ठीक है। तो ये तो क्रम विनिमेय हो गया। अब देखते हैं क्या यह साहचर्य भी होगा। चेक करते हैं साहचर्य के लिए हमें क्या चेक करना होता है। पहले निकालते हैं ए स्टार बी star C, okay, A star B star C कैसे निकालते हैं, निकालिए। A star B, A star B का मतलब क्या है, ए स्टार बी का मतलब है ए बी प्लस वन, तो यहाँ पर लिख दिया हमने A B plus one, okay, ये हो गया ए स्टार बी का मतलब, और आगे है स्टार सी, ठीक है। अब ये पूरा ए है, ये हमारा बी है, तो A star C, A star B दोबारा करना है ए बी प्लस वन, मतलब ए बी की गुणा करनी है, इसकी इसकी गुणा करनी है और प्लस वन, तो करते हैं भाई, यहाँ पर इसकी इसकी गुणा करेंगे तो ए बी प्लस वन के साथ में सी की गुणा और प्लस वन, ठीक है, क्योंकि ए स्टार बी का मतलब, ए स्टार बी का मतलब है ए बी प्लस वन। अब हमने इसको ए मान लिया है, ए स्टार बी, ए ये पूरा हो गया, बी सी हो गया और प्लस वन, ठीक है। अब इनकी जब हम गुणा करेंगे तो क्या आएगा, सी के साथ गुणा करिए तो हो जाएगा A B C plus C और प्लस वन, ठीक है। ये तो आ गया A star B star C, ठीक है। अब हम उसे भी निकालते हैं, किसे, ए स्टार ब्रैकेट में बी स्टार सी, ओके, इसको निकालते हैं तो सबसे पहले बी स्टार सी को निकालेंगे तो क्या बन जाएगा, ए स्टार ऐसे रखेंगे, बी स्टार सी का मतलब क्या है, तो ए स्टार बी का मतलब ए बी प्लस वन था तो ए बी सी प्लस वन हो जाएगा, क्या बन जाएगा, बी सी प्लस वन, ठीक है। अब यहां पर भी वैसे ही करना है, ये ए है ये बी है, ए बी प्लस वन फिर करते हैं इसको, ठीक है, ए और बी, बी का मतलब क्या है, बी सी प्लस वन और plus one, A A B A B हो गया प्लस वन, वन लिख दिया, ठीक है, इतना हो गया। अब हम इनको हल करते हैं तो इनकी गुणा करिए, ए बी सी हो जाएगा ए बी सी और प्लस में ए और वन की गुणा हो जाएगा ए और प्लस वन। यहां पर देखिए A B C plus C plus one था, A B C plus A plus one है, अर्थात ये बराबर नहीं आया है। हम लिखेंगे A star B star C is not equal A star B star C, okay, अगर बराबर नहीं है अतः यह सहचर्य सहचर्य नहीं है, लिख देना भाई यह सहचर्य नहीं है, ओके। तो ये हमारी बात क्लियर हो गई है, इसका सेकंड पार्ट भी हम लोगों ने आसानी से देख लिया, ठीक है। हमें क्या करना होता है साहचर्य और क्रम विनिमय के लिए, हम लोगों को अब समझ में आने लगा होगा, ठीक है, अच्छी बात है अगर आ रहा है। अगला क्वेश्चन थर्ड पार्ट इसका फिर दिया गया है भाई, थर्ड पार्ट क्या दिया गया है, ध्यान से देखिएगा, थर्ड पार्ट दिया है क्यू में, ठीक है, पुनः रेशनल नंबर है, A star B equal A B upon two है, क्या दिया है, A star B equal A B upon two दिया गया है, द्वारा परिभाषित है। अब बताना है कि यह क्रम विनिमय है या फिर नहीं, तो चेक करते हैं भाई, ए बी अपान टू दिया गया है, ए स्टार बी दिया है तो बी स्टार ए निकालते हैं, ठीक है। तो लिखते हैं बी स्टार ए इक्वल क्या हो जाएगा, तो ये B A upon A B upon two था, यहां पर बी ए अपान टू हो जाएगा। क्या A B upon two B upon two बराबर होंगे? बिल्कुल बराबर होंगे, क्योंकि ए बी और बी ए मतलब बात तो वही है, गुणे में है तो इधर उधर चलता है, ठीक है। तो ए बी अपान टू या बी ए अपान टू बात एक ही है, अर्थात हम कह सकते हैं कि ए स्टार बी जो है वो बराबर है बी स्टार ए के, अतः यह क्या हो जाएगा, यह क्रम विनिमेय है, ठीक है। अगर यह क्रम विनिमेय है तो क्या चेक करते हैं जरा हम कि यह सहचर्य है या नहीं है। भाई ये क्रम विनिमय तो है, आप लोग लिख लिया करना, ठीक है, मैं लिखने में बहुत ही कंजूसी करता हूं, कोई बात नहीं है, ठीक है। हम देखते हैं ए स्टार बी और ब्रैकेट के बाहर स्टार सी निकालते हैं जरा। ए स्टार बी का मतलब क्या होगा, ए बी अपान टू, ठीक है। तो ये हो जाएगा ए बी अपान टू और ये वाला स्टार सी, ओके। अब हम ये ए है ये बी है, तो ए बी अपान टू दोबारा करिएगा यहाँ पर, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा A B, A B upon two, ये तो ए हो गया A B upon two, A B upon two, A ये हो गया पूरा ए बी, ये हो गया अपान टू, ठीक है। तो इसे हम कर सकते हैं A B C, A B C upon two, two जा क्या हो जाएगा four, A B C upon four ये आ गया है। अब उसे भी निकालते हैं किसे, ए स्टार और ब्रैकेट के भीतर बी स्टार सी, ओके। तो ये निकालते हैं, तो ए स्टार तो ऐसे रखने वाले हैं, बी सी को हम क्या लिखेंगे बी सी अपान टू, जैसे ए बी अपान टू था बी सी अपान टू। अब यहाँ पर ए बी अपान टू दोबारा करिए तो दोबारा ए बी अपान टू होगा, तो ए तो ये है और बी का मतलब है बी सी बाई टू और अपान फिर टू, ठीक है। तो ये बन जाएगा ए बी सी ऊपर गुणा ए बी सी अपान में क्या होगा टू टू जा फोर। तो हम देख रहे हैं कि ये वाला दोनों वैल्यू बराबर आया है, मतलब ए स्टार बी और स्टार सी बराबर है एक के साथ में स्टार बी स्टार सी बराबर है, अतः हम कह सकते हैं यह साहचर्य है, मतलब यह क्रम विनिमेय भी है और यह साहचर्य भी है, दोनों कंडीशन इसमें फॉलो हो रही हैं, ठीक है। मेरे ख्याल से आपको समझ में आ रहा होगा, अगर नहीं आ रहा है तो भाई यार एक बार दोबारा देख लेना, मुझे तो भाई भरोसा है पूरा का पूरा आपको समझ में तो आ ही रहा होगा, ठीक है। अगर आ रहा है चलो चलते हैं अगले एक्सरसाइज पर, लेकिन अगर आ रहा है तो भाई वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि हम आपके लिए ही मेहनत करते हैं, तो आप भी हमारे लिए इतना तो कर ही सकते हैं। लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल नहीं सब्सक्राइब किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। चलो देखते हैं क्वेश्चन नंबर इसी का मतलब टू का चौथा पार्ट, ठीक है। दिया गया है जेड प्लस में, ओके, जेड प्लस में बाइनरी जो दिया गया है, ऑपरेशन जो दिया गया है वो दिया है A star B equal to की पावर ए बी, ओके, टू की पावर ए बी दिया है, टू की पावर ए बी, ठीक है। अब हम इसको जरा बी ए निकालते हैं, B star A, sorry B star A क्या हो जाएगा, तो टू की पावर ए बी था, ये बी ए हो जाएगा। अब बी ए कहिए या ए बी कहिए, बात तो वही है भाई, ठीक है। तो ए ये वाली वैल्यू और ये वाली वैल्यू दोनों सेम है, हम कह सकते हैं ए स्टार बी इक्वल है बी स्टार ए के, अतः यह क्या है, क्रम विनिमेय है। और अगर क्रम विनिमेय है तो देखते हैं क्या यह साहचर्य है। तो साहचर्य के लिए हमें क्या करना पड़ता है, A star B star C निकालिए पहले, ठीक है। तो ए स्टार बी का मतलब क्या है, टू की पावर ए बी, ये हो गया, और स्टार सी, ठीक है। अब हम ये ए मान रहे हैं, ये बी मान रहे हैं, तो ए अगर ये है बी ये है, तो ए स्टार बी का मतलब क्या हो जाएगा, टू बी, टू की पावर ए बी मतलब टू की पावर ए, ए का मतलब है टू की पावर ए बी और इंटू सी। ओके, तो ये हो गया है हम टू की पावर टू की power A B into C, ये हो गया है हमारा ये इसका वैल्यू। अब उसका भी वैल्यू निकालिए, मतलब किसका, ए स्टार ब्रैकेट के भीतर बी स्टार सी का वैल्यू क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा, आ, इसको पहले हल करते हैं तो ए स्टार ऐसे रखेंगे, इसको क्या लिखेंगे टू की पावर बी सी, टू की पावर बी सी, जैसे टू की पावर ए बी हुआ था, यहाँ पर टू की पावर बी सी हो गया। अब ए स्टार बी का मतलब क्या है, ए स्टार बी का मतलब है टू की पावर ए बी, तो यहाँ पर पुनः होगा टू की पावर ए, तो ए तो ए है और बी, बी का मतलब क्या है टू की पावर बी सी, ठीक है। तो क्या ये सेम है टू इंटू ए, और या फिर हम ऐसे भी लिख सकते हैं इसे टू की power B C into A. यहाँ पर देखिए टू की power A B into C था, यहाँ पर टू की power B C into A है, भाई बराबर नहीं है, और अगर बराबर नहीं है मतलब A star B star C जो है वो A star B star C के बराबर नहीं है, नहीं है, अतः यह क्रम विनिमय, सॉरी ये साहचर्य नहीं है, ठीक है। तो ये क्रम विनिमय तो था लेकिन साहचर्य नहीं था। चलो इसका देखते हैं हम पांचवा पार्ट, ठीक है। अब इसका पांचवा पार्ट देखते हैं, आप लोग स्क्रीन पर देखिए, ठीक है, आपको दिख रहा होगा दिया गया है जेड प्लस में A star B equal A की पावर बी, क्या दिया है ए स्टार बी इक्वल दिया है ए की पावर बी द्वारा परिभाषित है। तो क्या अब हम देखते हैं क्या यह क्रम विनिमय होगा, चेक करते हैं। ए स्टार बी दिया है तो बी स्टार ए देखते हैं, बी स्टार ए, तो ये बी स्टार ए की जगह पर बी की पावर ए हो जाएगा। भाई ए की पावर बी का मतलब बी की पावर ए के बराबर नहीं हो सकता, क्योंकि दो की पावर तीन कहिए तो क्या होगा आठ, और यहाँ पर अगर तीन की पावर दो कहिए तो क्या होगा नौ, तो कैसे बराबर हो सकता है, ठीक है। तो ये बराबर तो है नहीं, इसका मतलब ये है कि ए स्टार बी इक्वल क्या है, नहीं बराबर है बी स्टार ए के, अतः यह क्या है क्रम विनिमय तो है नहीं, ठीक है। अब ये क्रम विनिमय नहीं है तो फिर हम देखते हैं क्या यह साहचर्य है। साहचर्य के लिए निकालते हैं ए स्टार बी और इसके साथ में स्टार सी बराबर में क्या हो जाएगा, ए स्टार बी का मतलब हो जाएगा ए की पावर बी और स्टार सी मतलब स्टार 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 सी, तो ये A star B, A star B का मतलब ए की power B, A star B का मतलब क्या है ए की पावर बी, मतलब ए, ए ये है और इसकी पावर क्या है बी मतलब सी, ओके। तो ये हो जाएगा ए की पावर बी सी, ओके, इसे हम इस तरह से लिख सकते हैं ए की पावर बी सी, ठीक है। इसको तो हमने लिख दिया ऐसे। अब आगे देखते हैं आगे वाला, ए बाहर कर दीजिए, बी स्टार सी का वैल्यू क्या हो जाएगा, ए स्टार तो ऐसे रहेगा, बी स्टार सी का मतलब बी की पावर सी हो जाएगा, बी की पावर सी। अब ए स्टार बी का मतलब है ए की पावर बी, तो ए स्टार बी का मतलब ए की पावर सी, फिर करिए तो ए की पावर सी, सी बी मतलब बी ये क्या है बी की पावर सी। अब हम इसको ये वाली चीज़ थोड़ी लिख सकते हैं, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसका वैल्यू और ये वैल्यू दोनों बराबर नहीं है, इसका मतलब है ए स्टार बी के साथ में star C is not equal A star B star C, अतः यह क्या है, यह साहचर्य नहीं है। तो ये तो ना ही क्रम विनिमय था और ना ही साहचर्य था, ठीक है। तो ये हम लोगों ने देख लिया है। अब देखते हैं इसका छठा पार्ट, ओके, क्वेश्चन नंबर मतलब टू का सिक्स पार्ट। देखिएगा बहुत ही बड़े क्वेश्चन हैं यार, मतलब हैं तो बहुत ही इजी लेकिन बहुत ही पार्ट दे दिए हैं इसमें, ठीक है। चलो देख लेते हैं इसका छठा पार्ट जो दिया है, क्वेश्चन नंबर टू का सिक्स पार्ट दिया है आर माइनस माइनस वन, ठीक है, उसको हमें कोई लेना देना नहीं है, पूरा दिमाग मत लगाइए। इसमें दिया क्या है, दिया गया है जो ऑपरेशन दिया है ए स्टार बी इक्वल क्या दिया है, ए स्टार बी इक्वल दिया गया है A upon B plus one, okay, क्या दिया है, A upon B plus one, ठीक है। तो यहां पर हम बी स्टार ए निकालें जरा, तो क्या हो जाएगा, B upon A plus one, मतलब ए और बी का वैल्यू तो चेंज हो जाता है। तो अब देख रहे हैं ये दोनों अब बराबर नहीं, A upon B plus one, B upon A plus one, ये बराबर थोड़ी हो जाएंगे। इसका मतलब है A star B is not equal, is not equal B star A, अतः यह क्रम विनिमेय नहीं है। और जब क्रम विनिमेय नहीं है तो साहचर्य चेक कर लेते हैं भाई। तो साहचर्य कैसे चेक करेंगे, ए स्टार बी ब्रैकेट में स्टार सी इक्वल क्या हो जाएगा, ए स्टार बी का मतलब है B upon A plus one, sorry A upon B plus one, A upon B plus one, ठीक है। ये तो था ए स्टार बी और इसके साथ में स्टार सी करना है, तो ये पूरा हमारा ए हो गया, ये बी हो गया, A star A star B दोबारा करना है। ए स्टार बी का मतलब क्या है, A upon A upon A upon B plus one, तो ए अपान मतलब ए का मतलब है A upon B plus one, ये ए हो गया, अपान में B plus one, B plus one मतलब C, C plus one, okay, इतना हो गया है। तो इसको हम लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं ए अपान में बी प्लस वन और इंटू में ही सी प्लस वन, ठीक है, इतना हो गया है। अब अच्छा उसको भी निकाल लेते हैं, मतलब A star B star C, इसको निकालेंगे तो पहले बी स्टार सी निकालते हैं, तो ए स्टार ऐसे रहेगा, बी स्टार सी का मतलब क्या हो जाएगा, B upon B plus C plus one, B upon C plus one, ठीक है। अब हम इसका दोनों के साथ स्टार करते हैं तो ये होता है A upon B plus one, तो ए की जगह पर तो ए रहेगा, अपान बी, बी की जगह पर क्या हो जाएगा, तो बी की जगह पे पूरा हो जाएगा B upon C plus one और प्लस वन, ओके, तो बी और प्लस वन इतना हो गया है। इसको जरा हल कर लेते हैं तो ये बन जाएगा ए अपान में बी और ये इधर गुणा होके आएगा plus C plus one upon में सी प्लस वन, ये पलट के ऊपर आएगा तो हम कह सकते हैं ए के साथ में आ जाएगा ये सी प्लस वन अपान में क्या आ जाएगा B plus C plus one. अब देख रहे हैं ये वाला वैल्यू और ये वाला वैल्यू सेम नहीं है बच्चा, और जब सेम नहीं है तो इसका मतलब क्या है, यह भी साहचर्य भी नहीं है, तो ना ही यह क्रम विनिमय था और ना ही साहचर्य था, हमने देख लिया, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आपको अब तो ये समझ में आ ही गया होगा। अब हम देखते हैं इसका क्वेश्चन नंबर थ्री, मतलब Exercise 1.4 का क्वेश्चन नंबर थ्री, ठीक है। बहुत ही आसान अगला क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा दिमाग लगाना और सब कुछ काम फिट हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तीन क्या दिया है, समुच्चय एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। एक समुच्चय दिया गया है, क्या है, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, ये समुच्चय दिया गया है। आगे दिया गया है ए और ये ए वी बी, ठीक है, बताया गया है निम्नतम, क्या बताया गया है, निम्नतम, ठीक है, निम्नतम। तो बताया गया है ए कॉमा बी द्वारा परिभाषित द्विआधारी संक्रिया पर विचार कीजिए। संक्रिया जो वी है के लिए संक्रिया सारणी लिखिए, मतलब इस संक्रिया पर विचार करना है, ये कैसे, इसकी संक्रिया सारणी लिखना है, मतलब इस पर विचार करके हमें इसकी सारणी लिखना है, संक्रिया सारणी ज्ञात करना है, ठीक है। तो संक्रिया सारणी हमको तैयार करना है। ध्यान से देखिएगा, इस इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यहां पर हम स्टार भी लगा सकते थे, ए स्टार बी, यहां पर संक्रिया को दूसरे इससे व्यक्त कर दिया, भैया यार हम इसको वी कह देते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत वाले बात नहीं, ये अपोजिट भी कह देंगे या फिर कहीं कहीं पर ऐसे बना होगा, कोई बात नहीं है, ठीक है। तो हम देख रहे हैं ये ऐसे बना है, कोई बात नहीं है, हम इसको ए स्टार भी लगा, ए स्टार बी इक्वल निम्नवत दिया है। ए स्टार बी इक्वल निम्नवत का मतलब समझ रहे हैं क्या है, मतलब ए और बी में से जो भी है वो छोटा वाला लेना है। जैसे पांच स्टार दो है तो यहां पर दो आ जाएगा, दो स्टार पांच है तो यहां पर दो आ जाएगा। निम्नवत मतलब इन दोनों में से जो छोटा वाला था उसका हमें वैल्यू वहां पर लिख देना है, उसका आंसर वही होगा जो छोटा वाला होगा, निम्नवत, ठीक है। तो इसकी सारणी हम कैसे तैयार करते हैं ध्यान से देखिएगा, ठीक है। यहां पर हम ऐसे करें, यहां पर जो संक्रिया है वो लिखिएगा, संक्रिया, ठीक है। कितने नंबर से, वन टू थ्री फोर फाइव, तो लिखिए one two three four five, ठीक है, सारणी तैयार कर रहे हैं। और इधर भी लिख दीजिएगा one two three four five, नीचे तक दिख रहा है ना आपको, दिख रहा है, हाँ चलो ठीक है। तो आप देखते हैं भाई, इसको सारणी तैयार करते हैं। वन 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 के लिए कौन छोटा पड़ेगा, क्योंकि हमें छोटा वाला लेना है ना। ए ए स्टार बी इक्वल क्या दिया, निम्नवत, निम्नवत मतलब छोटा, तो एक एक में से कौन छोटा है, कोई नहीं छोटा है तो हम एक ही ले लेते हैं। एक दो की बात करें, वन टू की बात करें तो कौन छोटा पड़ेगा, वन। वन थ्री की बात करें कौन छोटा पड़ेगा, वन। वन फोर की बात करें कौन छोटा पड़ेगा, वन। वन फाइव की बात करें तो कौन छोटा पड़ेगा, वन, ठीक है। इसी प्रकार अगर हम टू वन की बात करें, टू वन की बात करें तो छोटा कौन पड़ेगा, वन, जो छोटा पड़ेगा वही लेना है। टू टू में कौन छोटा पड़ेगा, कोई नहीं, तो दो ले लीजिए। दो तीन में कौन छोटा होगा, दो। दो चार में कौन छोटा होगा, दो चार में कौन छोटा होगा, दो। दो पांच में कौन छोटा होगा, दो होगा। इसी प्रकार तीन और एक में कौन छोटा होगा, एक। तीन और दो में कौन छोटा होगा, दो छोटा होगा। तीन तीन में कौन छोटा, कोई नहीं छोटा तो तीन ही ले लिया। तीन चार में कौन छोटा, तीन। तीन पांच में कौन छोटा, तीन, ओके। चार एक में कौन छोटा, तो चार एक में छोटा है एक, चार दो में छोटा है दो, चार तीन में छोटा है तीन, चार चार में छोटा कोई नहीं है, चार पांच में छोटा है चार, ओके। इसी प्रकार पांच में पांच एक में छोटा है एक, पाँच दो में दो, पाँच तीन में तीन, पाँच चार में चार और पाँच पाँच में भी हमें पाँच लेना है। ओके, तो इस तरह से देख लिया हमने, ये सारणी तैयार कर दी और बस यही हमको निकालना था। संक्रिया सारणी हम इसी को कहते हैं, ठीक है। कितनी आसानी से निकाल लिया, कुछ भी नहीं है, बस हलवा है। ध्यान से समझिएगा, सब कुछ मुट्ठी में है, ठीक है। हमने देखा एक समुच्चय दिया था और यहाँ पर रिलेशन दो दे दिया है, मतलब जो इसका ऑपरेशन दिया गया बताया निम्नवत है, ए और बी में से जो छोटा वाला हो वो लिख लेना है। तो एक एक जब हमने लिया तो एक आ गया छोटा, एक दो लिया तो दो, एक दो में कौन छोटा होता है, एक होता है, एक तीन में कौन छोटा होता है, एक होता है। इसी प्रकार दो और तीन में कौन छोटा होता है, दो तीन में छोटा दो होता है। ऐसे हम लिखते चले गए और सारणी तैयार हो गई है। बस यही हमें करना था। क्वेश्चन नंबर तीन हमने सॉल्व कर लिया है। चलो चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार पर। ओके, क्वेश्चन नंबर चार को देखेंगे, फिर पांच को देखेंगे, देखते रहेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। कैसे देखेंगे, क्वेश्चन नंबर चार यहां पर दिया गया है, ठीक है। ध्यान से दिया है समुच्चय एक दो तीन चार पांच, दोबारा दिया गया है समुच्चय एक दो तीन चार पांच। ओके, समुच्चय एक दो तीन चार पांच में निम्नलिखित संक्रिया सारणी द्वारा परिभाषित द्विआधारी संक्रिया स्टार पर विचार कीजिए। मतलब यहां पर द्विआधारी संक्रिया दे दिया है स्टार, और स्टार पर हमें विचार करना है। और ध्यान से देखिए यहां पर नीचे सारणी दी गई है, ठीक है, सारणी दी गई है। सारणी मैं इधर साइड में बना देता हूं आप लोगों के सामने, यहीं पर बना देता हूं, ठीक है, क्योंकि ऐसे ऐसे समझ में नहीं आएगा भाई, ऐसे समझ में नहीं आएगा। चलो हम सारणी तैयार करते हैं। ये हमारी स्टार संक्रिया है, one two three four five, one two three four five, ये बन में बना दिया है, ठीक है, ये बना दिया है। अब लिख देते हैं, ये है one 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 one, हम जो भाई कॉपी कर रहे हैं, ठीक है, one two one two one, one two one two one, ऐसे दिया गया है, ठीक है। आगे क्या दिया है, one one three one one, one one three one one, ठीक है। आगे क्या दिया है, तो दिया है one two one four one, one two one four one, okay. इसके बाद में जो लास्ट वाली दी गई है one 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 five, one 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 five, ठीक है, ये सारणी दिया दिया गया है। इसके बाद हम बताना है हमें क्या करना है। इसका question number one, question number one उठाते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन में बताया गया है two star three, two star three और स्टार फोर तथा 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 दूसरा यहां पर लिख देते हैं, ठीक है, तथा और क्या ज्ञात करना है, two star three star four, ये हमको दोनों वैल्यूज फाइंड करना है। चलो हम फाइंड करते हैं। पहले टू स्टार थ्री ज्ञात करिए। टू स्टार थ्री मतलब two and three, two three, two three, two three, two three का वैल्यू क्या है, टू इधर से मिलाइए ऐसे आए, थ्री इधर से मिलाइए, ये वाला बीच में पड़ रहा है, मतलब टू थ्री का मतलब क्या है, वन, और स्टार लाइए, स्टार फोर, फोर लिखिए। अब वन स्टार फोर निकालिए, one star four, one star four ये है, वन स्टार फोर, इसका वैल्यू क्या आ जाएगा वन। तो हम देख रहे हैं इसका वैल्यू क्या आने वाला है वन, तो निकल आया, बस इसका वैल्यू निकाल लिया। अब इसका वैल्यू निकालिए तो टू ऐसे लिखिए, स्टार ऐसे लिखिए, थ्री स्टार फोर निकालिए भाई, three star four, three star four, three ये है, फोर ये है, दोनों को मिलाइएगा वन मिलेगा, मतलब वन, ठीक है। अब टू स्टार वन निकालिए, निकालिए जरा, टू स्टार वन, टू ये है, वन ये है, टू स्टार वन क्या आ जाएगा वन, मतलब वन, ठीक है। तो हमने देख लिया कि टू स्टार वन आ गया वन, तो इनके भी आंसर आ गया, इसका आंसर वन आया, उसका भी आंसर आ गया है वन। आगे बताया गया इसका सेकंड पार्ट, सेकंड पार्ट में क्या बताया गया है, क्या क्या यह क्रम विनिमेय है, क्रम विनिमेय है, देखते हैं क्रम विनिमेय है कि नहीं है। दो और एक का आंसर क्या है दो। अब एक और दो को देखो, एक और दो का देखा तो एक आया, दो, एक और दो का देखा, एक और दो का देखा तो एक आया, दो और एक का देखिए, दो और एक का देखिए, दो और एक का देखिए, उसका भी वन। कोई भी नंबर ले लीजिए, थ्री फोर देखिए, थ्री फोर देखिए तो थ्री ये है, फोर ये है, थ्री फोर का वैल्यू क्या है वन, चलो ठीक है। और थ्री फोर है तो फोर थ्री देखिए, four three, four three, four ये है, थ्री ये है, फोर थ्री का भी वैल्यू क्या है वन। मतलब है कि हम देख रहे हैं कि वन थ्री या थ्री वन, वन टू या टू वन, सबका वैल्यू सेम आ रहा है। तो अगर वैल्यू सेम है मतलब A cross B, sorry A star B और बी स्टार ए दोनों बराबर होते हैं तो क्या होता है क्रम विनिमेय होता है। तो अतः लिख देंगे यह क्रम विनिमेय है, ठीक है। ये पूछा था क्या क्रम विनिमेय है, तो दे दीजिए उत्तर यस, यह क्रम विनिमेय है। इसका थर्ड पार्ट क्या है, थर्ड पार्ट में कुछ निकालने को कहा गया है। क्या निकालने को कहा गया है, two star three, okay, star फिर ब्रैकेट में दिया है four star five, four star five. तो सबसे पहले टू स्टार थ्री देखिए कितना है, टू और थ्री, टू थ्री का स्टार क्या है वन, तो टू थ्री का स्टार वन। अब ये स्टार लगाइए, फोर स्टार थ्री देखिए, four star five, sorry four star five, four ये है और फाइव ये है, फोर फाइव का स्टार क्या आया वन, ये भी वन। अब देखिए भाई one star one, one star कितना वन, वन स्टार वन क्या है, ये भी वन है, तो आंसर हमारा क्या आना है वन ही आना है, ठीक है। तो आंसर हमारा फिर वन आ गया है। तो हमने इस तरह से देखा, निकाल लिया है, क्वेश्चन नंबर चार जो है वो सॉल्व हो गया है, ठीक है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर पांच पर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पांच क्या दिया गया है आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, देखिएगा। मान लीजिए कि समुच्चय एक दो तीन चार पांच, ठीक है, समुच्चय पुनः दे दिया है एक दो तीन चार और पांच, ठीक है, ये समुच्चय है में द्विआधारी संक्रिया स्टार डैश, क्या दिया है द्विआधारी संक्रिया यहां पर दिया है star dash, A star dash equal A, A star dash equal क्या है A star B, A star dash B equal क्या है ए, ये दिया गया, ठीक है। ये स्टार है और, और पहले वाले में क्या था स्टार डैश था, ठीक है। अब बताया गया है A sorry A star dash B equal दिया है ए तथा बी का एचसीएफ, ए तथा बी का एचसीएफ, एचसीएफ का मतलब होता है माशा, ठीक है, ए और बी का मासा मतलब जो दोनों में कॉमन होता है वो हमें लेना होता है, ठीक है, ए और बी में जो कॉमन होगा वही उसका मासा कहा जाता है। तो A star dash B equal क्या है, ए तथा बी का माशा है। अब बताना है क्या संक्रिया उपर्युक्त चार में परिभाषित संक्रिया स्टार के समान है, मतलब जो पहले वाली संक्रिया थी क्वेश्चन नंबर चार में, ठीक है, उपर्युक्त प्रश्न चार में परिभाषित संक्रिया जो स्टार थी, उपर्युक्त चार क्वेश्चन नंबर चार में एक संक्रिया स्टार दी थी और इसमें स्टार डैश दिया है, क्या उसी के समान है, ये पहले बताना है। अपने उत्तर का औचित्य भी बतलाइए, क्या यह उसके समान है या नहीं है। देखते हैं, चला हमें इस उसकी सारणी दी थी, अब हम इसकी सारणी बनाते हैं। दोनों की सारणी अगर सेम आती है तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, दोनों की सारणी अगर सेम आती है तो इसका मतलब क्या हो जाएगी कि ऊपर वाली संक्रिया के ये वाली संक्रिया बिल्कुल समान है। चलो हम देखते हैं इसकी सारणी बना करके, ये हो गया भाई स्टार डैश एक दो तीन चार पाँच, ओके, इधर क्या है एक दो तीन चार पाँच। हमें H C F A star dash B का मतलब क्या है, ए तथा बी का एच सी एफ, ए और बी का एच सी एफ मतलब एक और ए का H C F, H C F मतलब कॉमन, ठीक है, जो कॉमन मिलेगा। एक और एक में कॉमन क्या है, एक ही रहेगा। एक और दो में कॉमन क्या मिलेगा, एक और दो में कॉमन क्या मिलेगा, कुछ नहीं तो एक ही मिलेगा। एक और तीन में कॉमन एक, एक चार में कॉमन एक, एक पांच में कॉमन एक, ठीक है। अब ध्यान से देखिएगा, दो और एक के में कॉमन, दो और एक में कॉमन भी एक, दो और दो में कॉमन दो ही मिल जाएगा। दो और दो में कॉमन क्या मिलेगा, दो। दो और तीन में कॉमन कुछ नहीं मिलने वाला, दो तीन में कॉमन नहीं मिलेगा तो क्या मिलेगा, एक। दो और चार में कॉमन क्या मिल जाएगा, दो और चार में कॉमन तो दो मिल सकता है ना। अब दो और पांच में कॉमन कुछ नहीं है तो वन है, सही है ना। इसी प्रकार तीन और एक में कॉमन क्या हो जाएगा, तीन और एक में कॉमन तो एक ही रहेगा, तीन और दो में कॉमन भी एक रहेगा, तीन और तीन का एचसीएफ भी तीन हो जाएगा भाई, तीन तीन का तो एचसीएफ तीन हो जाएगा, तीन चार का एचसीएफ वन, तीन पांच का एचसीएफ वन, ऐसे रहेगा, ठीक है। चार और एक का एचसीएफ क्या होगा, एक, चार और एक में कॉमन क्या है, एक। चार और दो में कॉमन क्या है, दो, चार और दो का एचसीएफ क्या होगा, दो, चार और तीन का एचसीएफ एक, चार और चार का एचसीएफ चार, चार और पांच का एचसीएफ एक, ठीक है। पांच और एक का एचसीएफ, पांच और दो का एचसीएफ, पांच और तीन का एचसीएफ, पांच और चार का एचसीएफ और पांच और पांच का एचसीएफ पूरा पांच। ओके, तो हम देख रहे हैं ये वाली जो सारणी है वो क्वेश्चन नंबर चार में जो सारणी दी थी बिल्कुल सेम यही सारणी दी थी क्वेश्चन नंबर चार में भी और यहाँ पर भी। इसका मतलब क्या है कि जो स्टार संक्रिया थी क्वेश्चन नंबर चार में, जो स्टार संक्रिया थी और यहाँ पर जो स्टार डैश संक्रिया है, दोनों क्या हैं, आपस में बराबर है। यही पूछा गया है कि उपर्युक्त प्रश्न चार में परिभाषित संक्रिया के समान है क्या यह संक्रिया स्टार डैश जो है उपर्युक्त चार में परिभाषित संक्रिया स्टार के समान है, अपने उत्तर का उचित दीजिए। तो हम देख रहे हैं कि दोनों की सारणियां समान है, अतः स्टार डैश संक्रिया स्टार के समान थी। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर पांच हम लोगों ने देख लिया है, इसको सॉल्व कर लिया है। चलो हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पर एक बार। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स पर देखते हैं क्या दिया है क्वेश्चन नंबर सिक्स में। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा। मान लीजिए कि एन में एक द्विआधारी संक्रिया स्टार जो है ए स्टार बी, ठीक है, A star B equal A तथा बी का एलसीएम है। यहां पर अभी पहले वाले में एचसीएफ था, अब क्या है, एलसीएम है, द्वारा परिभाषा निम्नलिखित ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो हमें ये ज्ञात करना कोई बात नहीं है, सब कुछ ज्ञात करने वाले हैं। सबसे पहले इसका हम सारणी बना के जरा तैयार कर लेते हैं। ठीक है, और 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 यहाँ पर नेचुरल नंबर्स है, तो नेचुरल नंबर्स है, चलो हम यहाँ पर लिख तो नहीं सकते, सारणी नहीं तैयार कर सकते क्योंकि नेचुरल नंबर तो लाखों में होते हैं, लाखों की संख्याओं की सारणी कहाँ से तैयार करोगे। चलो कुछ नहीं है, जो क्वेश्चन हमें कहता है वो लेते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर वन इसका सॉल्व करते हैं। दिया है five star seven, five star seven, okay, five star seven और ट्वेंटी स्टार सिक्सटीन दोनों ज्ञात करना है। बीस स्टार सोलह ये भी ज्ञात करना है और ये भी ज्ञात करना है, ज्ञात करना है भाई। स्टार का मतलब क्या है, ए और बी का एलसीएम, मतलब पांच और सात का लासा, पांच और सात का लासा क्या होगा, तो भाई फाइव स्टार सेवन क्या होगा, पांच और सात का लासा, पांच सात का लासा पैंतीस होता है, तो ये हो जाएगा पैंतीस, कोई दिक्कत नहीं है। सोलह, बीस और सोलह का लासा, बीस और सोलह का लासा, क्योंकि ए स्टार बी का मतलब एलसीएम है, एलसीएम मतलब एलसीएम लीजिए, बीस और सोलह का एलसीएम क्या होगा, तो सोलह और बीस का एलसीएम होता है एट्टी। भाई आप लोग निकाल लेना यार, एलसीएम निकालना आता होगा, ठीक है, तो एलसीएम थोड़ी मैं सिखाने वाला हूँ, तो याद रखिए बीस और सोलह का एलसीएम क्या हो जाएगा, एट्टी हो जाएगा, क्योंकि बीस का भी एस में बीस का भी पढ़ा जाता है और सोलह का भी, ठीक है, तो बीस और सोलह का एलसीएम क्या हो गया, अस्सी, ठीक है। ये तो क्वेश्चन नंबर वन हो गया। इसका सेकंड पार्ट दिया गया है, सेकंड पार्ट दिया, क्या संक्रिया स्टार क्रम विनिमेय है, क्या यह क्रम विनिमेय है। तो ध्यान से देखिए, पांच और सात का क्या आया है, फाइव स्टार सेवन बराबर क्या आया, पैंतीस। इसका इसका मासा क्या आया है, पैंतीस आया है लाशा, ठीक है, एलसीएम। अब हम देखें अगर सेवन और स्टार फाइव निकालें तो इसका एलसीएम क्या आएगा, तब भी तो पैंतीस आएगा, ठीक है। हम देख रहे हैं कि ए स्टार बी और बी स्टार ए दोनों इक्वल समान है, ठीक है, अगर समान है तो इसका मतलब कह सकते हैं ए स्टार सेवन बराबर है सेवन स्टार फाइव, अतः यह क्रम विनिमेय है। क्रम विनिमेय क्या है, है, ठीक है। तो ये इसका सेकंड पार्ट भी हो गया है। अब देखते हैं इसका थर्ड पार्ट। थर्ड पार्ट क्या हो जाएगा हमारा, तो थर्ड पार्ट दिया गया है क्या साहचर्य है। अब देख लेते हैं क्या यह साहचर्य भी होगा। अब ध्यान से देखिएगा, अगर हम ए स्टार बी और स्टार सी करें, ठीक है, A star B star C, मतलब ए बी का एलसीएम लें और फिर जो भी एलसीएम आएगा उसका सी के साथ एलसीएम लें, तो वो क्या बराबर होगा कि ए और बी स्टार सी, मतलब बी और सी का एलसीएम लें और फिर ए का एलसीएम लें। इसका मतलब हम कह सकते हैं, ध्यान से देखिएगा जरा, ए स्टार बी का मतलब है ए और बी का एलसीएम, ठीक है, और स्टार सी, ठीक है, एक एक करके निकाल रहे हैं। चलो हमने इसको निकाला, ठीक है, अब यहाँ पर हम इसको मिटा दे रहे हैं, चलो आगे देखते हैं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ए और बी का एलसीएम स्टार सी। अब हम स्टार सी के साथ करेंगे तो ए और बी का एलसीएम तो है, यहाँ पर अब सी के साथ भी हो जाएगा, मतलब ए बी और सी का एलसीएम। इसका मतलब तो यही हो गया ए स्टार बी और इसके साथ में स्टार सी। अब हम दूसरे तरीके से देखते हैं, ए ऐसे रहेगा, star B star C equal क्या हो जाएगा, तो यहां पर ए ऐसे रहेगा, स्टार बी स्टार सी का मतलब बी और सी का एलसीएम, ठीक है, बी और सी का एलसीएम ये हो जाएगा। अब इसके साथ में जब स्टार करेंगे तो ए बी और सी का एलसीएम, ए बी और सी का एलसीएम, देखो दोनों चीज सेम आ रही हैं, ए बी सी का एलसीएम, ए बी सी का एलसीएम, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि यह क्या है, साहचर्य भी है, ठीक है। तो इसका तीसरा पार्ट भी हमने देख लिया, यह साहचर्य संक्रिया भी है, हमने तीसरा पार्ट इसका सॉल्व कर दिया है। अब हम देखते हैं इसी का चौथा पार्ट, ठीक है। इसका चौथा पार्ट क्या दिया गया है, तो दिया गया है एन में स्टार का तत्समक अवयव क्या है। स्टार का तत्समक अवयव क्या है, नेचुरल नंबर्स में, में स्टार का तत्समक, तत्समक अवयव हमें बताना है, ठीक है। तत्समक अवयव का मतलब होता है कि जब हम किसी ऐसे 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 नंबर के साथ में संक्रिया करें, मतलब जो है हम मतलब बाइनरी निकालें, ऑपरेशन करें कि जिसका वैल्यू चेंज ना हो। जैसे हम ए, ए का जिसके साथ भी करें, ए का जिसके साथ भी करें वो ए ही आना चाहिए, बी का जिसके साथ करें वो बी ही आना चाहिए। ऐसा कौन सा नंबर हो सकता है, तो हमें पता है ऐसा नंबर हो सकता है केवल और केवल वन। मतलब हम बी स्टार वन करें तब भी वन आएगा, या वन स्टार ए करें तब भी वन आएगा, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन हम देख रहे हैं कि इसका जो तत्समक अवयव होगा वो क्या होगा, तत्समक अवयव हमेशा वन होगा, क्योंकि अगर हम दो स्टार एक करें तब भी इसका एलसीएम क्या आएगा, गड़बड़ कर दिया ना। मतलब कहने का यह है ए स्टार वन करें तब भी ए आए और वन स्टार ए करें तब भी ए आए। मतलब हमेशा बार बार में जिसके साथ में हम अवयव निकालेंगे, जिसका हम जिसके साथ में ऑपरेशन करेंगे वही वैल्यू आ रहा है। ए के साथ में किया वन का तो ए ही आ गया, और वन के साथ में ए का किया तो ए ही आ गया, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन में हम कहते हैं जिसके साथ हम कर रहे हैं, एक के साथ में कर रहे हैं, एक के साथ में ही ऐसी वैल्यू आ सकती है। अगर दो हो गया, तीन हो गया, चार हो गया तो और कुछ भी वैल्यू बदल सकती है, ठीक है। लेकिन वन के साथ में इसकी कभी वैल्यू बदलेगी नहीं, ए ही रहेगी, बी ही रहेगी। तीन एक का करिए तो तीन आएगा एलसीएम, एक तीन का करिए तब भी तीन आएगा एलसीएम। ऐसी कंडीशन हम कहते हैं कि यही जो एक है हमारा क्या है, तत्समक अवयव लिखेंगे। अतः, अतः इसका इसका तत्समक तत्समक अवयव अवयव क्या है, एक है। क्या है इसका तत्समक अवयव क्या है, एक है। चलो हम देखते हैं इसका अभी पांचवा पार्ट, ठीक है। इसका पांचवा पार्ट क्या है, ध्यान से देखिएगा। इसका पांचवा पार्ट दिया गया है, एन में कौन से अवयव संक्रिया के लिए व्युत्क्रमणीय हैं, कौन से अवयव जो हैं वो संक्रिया के लिए व्युत्क्रमणीय हैं। पांचवा, कौन से अवयव संक्रिया के लिए व्युत्क्रमणीय है, मतलब उल्टा करो या सीधा करो हमेशा उसका जो आंसर आना है सेम आना है, ठीक है। तो हमें पता है कि अगर हम वन स्टार वन करेंगे तो वन ही आएगा। अब इसको one star one, one star one मतलब कुछ भी कर दीजिए, वन स्टार वन कर दीजिए या वन स्टार वन, मतलब इनका हम क्रम विनिमय भी करते हैं, क्रम भी बदलते हैं, तब भी इसमें कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। क्रम बदलिए तो क्या लिखोगे, ए स्टार वन इक्वल वन, ठीक है। मतलब क्या हो जाएगा कि इनका हम देख रहे हैं व्युत्क्रमणीय है, ये दोनों एक तरीके से, चाहे जैसे हम इसका लिखें इसमें कोई परिवर्तन नहीं पड़ने वाला है, अर्थात हम कह सकते हैं इसका व्युत्क्रमणीय भी क्या होगा, एक होगा। मतलब एक के लिए यह व्युत्क्रमणीय है। किसके लिए व्युत्क्रमणीय है, एक के लिए लिखेंगे, एक के लिए यह ऑपरेशन मतलब संक्रिया, संक्रिया क्या होगा, व्युत्क्रमणीय होगी, क्रमणीय होगी, ठीक है। तो ये हमने देख लिया है, एक के लिए यह संक्रिया व्युत्क्रमणीय होगी, ठीक है। तो चलो हम क्वेश्चन नंबर छह ही तक इस वीडियो में रखते हैं। अगली जो क्वेश्चंस हैं आगे वाले इस एक्सरसाइज के वो हम लोग अगले वीडियो में देखेंगे। लेकिन हाँ, कहेंगे कि अगर आपको वीडियो अच्छे लग रहे हैं, आपको क्वेश्चन समझ में आ रहे हैं, सॉल्व कर सकते हो आप, अगर आप इसे पसंद करते हो तो इसे लाइक ज़रूर करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर ज़रूर करिएगा। और हाँ, अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, ठीक है। तो फिर हम मिलते हैं नए मतलब अगले क्वेश्चंस के साथ में नेक्स्ट एक्सरसाइज में। तब तक के लिए सभी को बाय बाय।